नमस्कार दोस्तों, प्रस्तुत है Munshi Premchand की कहानी शूद्र। कहानी के पहले भाग में हमने जाना, गौरा एक शूद्र कन्या है, जो अपनी माँ के साथ एक गांव में रहती है। दोनों माँ बेटी किसी प्रकार अपना गुजारा कर लेती हैं, किंतु गांव वालों को ये बात अखरती है कि यह दोनों माँ बेटी बिना किसी मदद के अपना गुजारा कैसे करती हैं। बिरादरी में कोई भी व्यक्ति उससे सगाई करने को तैयार न था। इसी बीच एक अनजान व्यक्ति उनके गांव आता है और गोरा के घर ठहरता है। वह गोरा की चाल चलन और रूप पर मोहित हो जाता है और उसकी माँ के आगे गोरा से शादी करने का प्रस्ताव रखता है। गंगा राजी हो जाती है और उन दोनों की शादी कर देती है, परंतु कुछ समय बाद ही अचानक मंगरू कहीं चला जाता है। कई साल बीत जाते हैं और मंगरू वापस नहीं आता। एक दिन एक बूढ़ा ब्राह्मण गोरा के घर आता है और कहता है, उसे मंगरू ने भेजा है कि गोरा को कलकत्ते लिवा लाए। गोरा उसके साथ चल देती है। यहाँ आने पर भी गोरा की मंगरू से भेंट नहीं होती। वह बूढ़ा ब्राह्मण कहता है कि मंगरू का तबादला दूसरे देश हो गया है, उसने उसे वहाँ बुलाया है और वह उसे मिर्च के देश में जाने वाले जहाज में बिठा देता है। वहाँ उसकी मुलाकात मंगरू से होती है। अब आगे। उसके सम्मुख वही पुरुष खड़ा था जो उसका प्राणधार था और जिससे इस जीवन में भेंट होने की उसे लेश मात्र की आशा न थी। वह मंगरू था, इसमें जरा भी संदेह न था। हाँ, उसकी सूरत बदल गई थी। यौवन काल का वह कांति में साहस, सहृदय छवि नाम को भी ना थी। बाल खिचड़ी हो गए थे, गाल पिचके हुए, लाल आंखों से कुवासना और कठोरता झलक रही थी। पर था वह मंगरू। गोरा के जी में प्रबल इच्छा हुई कि स्वामी के पैरों से लिपट जाऊं। चिल्लाने का जी चाहा, पर संकोच ने मन को रोका। बूढ़े ब्राह्मण ने बहुत ठीक कहा था, स्वामी ने अवश्य मुझे बुलाया था और आने से पहले यहाँ चले आए। उसने अपनी संगनी के कान में कहा, बहन, तुम उस ब्राह्मण को व्यर्थ ही बुरा कह रही थी। यही तो है वह जो यात्रियों के नाम लिख रहे हैं। स्त्री, सच? खूब पहचानी हो। स्त्री, तब तो तुम्हारे भाग जग गए, मेरी भी सुधि लेना। गोरा, बहन, भला ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ तुम्हें छोड़ दूं? मंगरू यात्रियों से बात बात पर बिगड़ता था, बात बात पर गालियां देता था। कई आदमियों को ठोकर मारी और कई को केवल गांव का जिला ना बता सकने के कारण धक्का देकर गिरा दिया। गोरा मन ही मन गड़ी जाती थी, साथ ही अपने स्वामी के अधिकार पर उसे गर्व भी हो रहा था। आखिर मंगरू उसके सामने आकर खड़ा हो गया और कुचेष्टापूर्ण नेत्रों से देखकर बोला, तुम्हारा क्या नाम है? गौरा ने कहा, गौरा। मंगरू चौंक पड़ा, फिर बोला, घर कहाँ है? मदनपुर, जिला बनारस। मंगरू ने अब की उसकी ओर ध्यान से देखा।
तब लपक कर उसका हाथ पकड़ लिया और बोला, गौरा, तुम यहाँ कैसे? मुझे पहचानती हो? गौरा रो रही थी, मुंह से बात न निकलती। मंगरू फिर बोला, तुम यहाँ कैसे आई? गौरा खड़ी हो गई, आंसू पोंछ डाले और मंगरू की ओर देखकर बोली, तुम्ही ने तो बुला भेजा था। मंगरू, मैंने? मैं तो सात साल से यहाँ हूँ। गौरा, तुमने उस बूढ़े ब्राह्मण से मुझे लाने को नहीं कहा था? मंगरू, कह तो रहा हूँ मैं सात साल से यहाँ हूँ, मरने पर ही यहाँ से जाऊंगा, भला तुम्हें क्यों बुलाता? गौरा को मंगरू से इस निष्ठुरता की आशा न थी। उसने सोचा, अगर ये सत्य भी हो कि इन्होंने मुझे नहीं बुलाया तो भी इन्हें मेरा यूं अपमान ना करना चाहिए था। क्या वे समझते हैं कि मैं इनकी रोटियों पर आई हूँ? यह तो इतने ओछे स्वभाव के ना थे, शायद दर्जा पाकर इन्हें मद हो गया है। नारी सुलभ अभिमान से गर्दन उठाकर उसने कहा, तुम्हारी इच्छा हो तो अभी यहाँ से लौट जाऊं, तुम्हारे ऊपर भार नहीं बनना चाहती। मंगरू कुछ लज्जित होकर बोला, अब तुम यहाँ से लौट नहीं सकती गौरा, यहाँ आकर बिरला ही कोई लौटता है। यह कहकर कुछ देर चिंता में मग्न खड़ा रहा, मानो संकट में पड़ा हुआ हो कि क्या करना चाहिए। उसकी कठोर मुखाकृति पर दीनता का रंग झलक पड़ा। तब कातर स्वर में बोला, जब आ ही गई हो तो रहो, जैसी कुछ पड़ेगी देखी जाएगी। गौरा, जहाज फिर कब लौटेगा? मंगरू, तुम यहाँ से पांच बरस के पहले नहीं जा सकती। गौरा, क्यों? क्या कुछ जबरदस्ती है? मंगरू, हाँ, यहाँ का यही हुक्म है। गौरा, तो फिर मैं अलग मजूरी करके अपना पेट पालूंगी। मंगरू ने सजल नेत्र होकर कहा, जब तक मैं जीता हूँ तुम मुझसे अलग नहीं रह सकती। गौरा, तुम्हारे ऊपर भार बनकर ना रहूंगी। मंगरू, मैं तुम्हें बाहर नहीं समझता गौरा, लेकिन यह जगह तुम जैसी देवियों के रहने लायक नहीं है। नहीं तो अब तक मैंने तुम्हें कब का बुला लिया होता। वही बूढ़ा आदमी जिसने तुम्हें बहकाया, मुझे घर से आते समय रास्ते में मिल गया और झांसा देकर मुझे यहाँ भर्ती कर दिया। तब से मैं यहीं पड़ा हुआ हूँ। चलो मेरे घर में रहो, वहाँ बातें होंगी। यह दूसरी औरत कौन है? गौरा, यह मेरी सखी है, इन्हें भी बूढ़ा बहका लाया। मंगरू, यह तो किसी कोठी में जाएगी, इन सब आदमियों की बाट होगी, जिसके हिस्से में जितने आदमी आएंगे उतने हर एक की कोठी में भेजे जाएंगे। गौरा, यह तो मेरे साथ रहना चाहती है। मंगरू, अच्छी बात है, इन्हें भी लेती चलो। यात्रियों के नाम तो लिखे ही जा चुके थे। मंगरू ने उन्हें एक चपरासी को सौंपकर दोनों औरतों को साथ घर की राह ली। दोनों ओर सघन वृक्ष की कतारें थी, जहां तक निगाह जाती थी ऊख ही ऊख दिखाई देते थे।
समुद्र की ओर से शीतल, निर्मल वायु के झोंके आ रहे थे। अत्यंत सुरम्य दृश्य था, पर मंगरू की निगाह उस ओर न थी। वह भूमि की ओर ताकता, सिर झुकाए, संदिग्ध चाल से चला जा रहा था। मानो मन ही मन कोई समस्या का हल ढूंढ रहा हो। थोड़ी ही दूर गए थे कि सामने से दो आदमी आते हुए दिखाई दिए। समीप आकर दोनों रुक गए और एक ने हंसकर कहा, मंगरू, इनमें से एक हमारी है। दूसरा बोला, और दूसरी मेरी। मंगरू का चेहरा तमतमा उठा। भीषण क्रोध से कांपता हुआ बोला, ये दोनों मेरे घर की औरतें हैं, समझ गए? इन दोनों ने ज़ोर से कह कहा मारा और एक ने गोरा के समीप आकर उसका हाथ पकड़ने की चेष्टा करके कहा, यह मेरी है, चाहे तुम्हारे घर की हो, चाहे बाहर की। बच्चा हमें चकमा देते हो? मंगरू, कासिम, इन्हें मत छेड़ो, नहीं तो अच्छा ना होगा। मैंने कह दिया, मेरे घर की औरतें हैं। मंगरू की आँखों से अग्नि की ज्वाला सी निकल रही थी। वह दोनों इसके मुख का भाव देखकर कुछ सहम गए और समझ लेने की धमकी देकर आगे बढ़े। किंतु मंगरू के अधिकार क्षेत्र से बाहर पहुँचते ही एक ने पीछे से ललकार कर कहा, देखे कहाँ लेके जाते हो? मंगरू ने उधर ध्यान नहीं दिया। जरा कदम बढ़ाकर चलने लगा। जैसे संध्या के एकांत में हम कब्रिस्तान के पास से गुजरते हैं, हमें पग पग पर यह शंका होती कि कोई शब्द कान में ना पड़ जाए, कोई सामने आकर खड़ा ना हो जाए, कोई ज़मीन के नीचे से कफन ओढ़े उठ खड़ा ना हो। गोरा ने कहा, ये दोनों बड़े शोधे थे, मंगरू, और मैं किस लिए कह रहा था कि यह जगह तुम जैसी स्त्रियों के रहने लायक नहीं है। सहसा दाहिनी तरफ़ से एक अंग्रेज़ घोड़ा दौड़ाता हुआ आ पहुँचा और मंगरू से बोला, वेल जमादार, ये दोनों औरतें हमारी कोठी में रहेगा, हमारी कोठी में कोई औरत नहीं है। मंगरू ने दोनों औरतों को अपने पीछे कर लिया और सामने खड़ा होकर बोला, साहब, ये दोनों हमारे घर की औरतें हैं। साहब, ओहो, तुम झूठा आदमी, हमारी कोठी में कोई औरत नहीं और तुम दो ले जाएगा, ऐसा नहीं हो सकता। उसने गोरा की ओर इशारा करके कहा, इसको हमारी कोठी पर पहुँचा दो। मंगरू ने सिर से पैर तक कांपते हुए कहा, ऐसा नहीं हो सकता मालिक। मगर साहब आगे बढ़ गया था। उसके कान में बात ना पहुँची। उसने हुक्म दे दिया था और उसकी तामील करना जमादार का काम था। शेष मार्ग निर्विघ्न समाप्त हुआ। आगे मजूरों के रहने के लिए मिट्टी के घर थे। द्वारों पर स्त्री पुरुष जहाँ तहां बैठे हुए थे। सभी इन दोनों स्त्रियों की ओर घूरते थे, आपस में इशारे करते हँसते थे। गोरा ने देखा, इनमें छोटे बड़े का लिहाज न था, न किसी की आँखों में शर्म थी।
एक पड़ोसिन ने कहा, चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात। दूसरी अपनी चोटी गूंथती हुई बोली, कलोर है ना? मंगरू दिन भर द्वार पर बैठा रहा, मानो कोई किसान अपने मटर के खेत की रखवाली कर रहा हो। कोठरी में दोनों स्त्रियां बैठी अपनी नसीबों को रो रही थीं। इतनी ही देर में दोनों को यहाँ की दशा का परिचय हो गया था। दोनों भूखी प्यासी बैठी थी। यहाँ का रंग देखकर भूख प्यास अब सब भाग गई थी। रात के दस बजे होंगे कि एक सिपाही ने आकर मंगरू से कहा, चलो तुम्हें साहब बुला रहे हैं। मंगरू ने बैठे बैठे कहा, देखो नबी, तुम भी हमारे देश के आदमी हो, कोई मौका पड़े तो हमारी मदद करोगे ना? जाकर साहब से कह दो मंगरू कहीं गया है, बहुत होगा जुर्माना कर देंगे। नबी, ना भैया, गुस्से में भरा बैठा है, पिए हुए भी है, कहीं मार चले तो बस, अपना चमड़ा इतना मजबूत नहीं है। मंगरू, अच्छा तो जाकर कह दो नहीं आता। नबी, मुझे क्या, जाकर कह दूंगा, पर तुम्हारी खैरियत नहीं। ये कहकर वह बंगले पर चला गया। यही वह साहब थे जिसने आज मंगरू की भेंट हुई थी। मंगरू जानता था कि साहब से बिगाड़ के यहाँ एक क्षण भी निर्वाह नहीं हो सकता। जाकर साहब के सामने खड़ा हो गया। साहब ने दूर से ही डांटा, वह औरत कौन है? तुमने उसे अपने घर में क्यों रखा है? मंगरू, हजूर वह मेरी ब्याता औरत है। साहब, अच्छा वह दूसरा कौन है? मंगरू, वह मेरी सगी बहन है हुजूर। साहब, हम कुछ नहीं जानता, तुमको लाना पड़ेगा, दो में से कोई एक। मंगरू पैरों पर गिर पड़ा और रो रो कर अपनी सारी राम कहानी सुना गया, पर साहब जरा भी न पसीजे। अंत में वे बोला, हुजूर वे दूसरी औरतों की तरह नहीं है, अगर यहाँ आ भी गई तो प्राण दे देंगी। साहब ने हंसकर कहा, ओह, जान देना इतना आसान नहीं है। नबी, मंगरू अपने दाव रोते क्यों हो? तुम हमारे घर नहीं घुसते थे, अभी जब घात पाते हो जा पहुंचते हो, अब क्यों रोते हो? एजट, ओह यह बदमाश है, अभी जाकर लाओ, नहीं तो हम तुमको हंटरों से पीटेगा। मंगरू, हजूर जितना चाहे पीट लें, मगर मुझसे यह काम करने को ना कहें जो मैं जीते जी नहीं कर सकता। एजेट, हम एक सौ हंटर मारेगा। मंगरू, हजूर एक हजार हंटर मार लें, लेकिन मेरे घर की औरतों से ना बोलें। एजेट नशे में चूर था। हंटर लेकर मंगरू पर पिल पड़ा और लगा सड़ासड़ जमाने। दस बारह कोड़े मंगरू ने धैर्य के साथ सहे, फिर हाय हाय करने लगा। दह की खाल फट गई थी और मांस पर चाबुक पड़ता था तो बहुत जब्त करने पर भी कंठ से आह की ध्वनि निकल पड़ती थी। रात के दस बज गए थे। चारों ओर सन्नाटा छाया था और उस नीरव अंधकार में मंगरू का करुण विलाप किसी पक्षी की भांति आकाश में मंडरा रहा था। वृक्षों के समूह भी हत बुद्धि से खड़े मौन रोने की मूर्ति बने हुए थे।
यह पाषाण हृदय लंपट विवेक शून्य जमादार इस समय अपरिचित स्त्री के सतीत्व की रक्षा करने के लिए अपने प्राण तक देने को तैयार था, केवल इस नाते कि यह उसकी पत्नी की संगनी थी। वह समस्त संसार की नज़रों में गिरना गवारा कर सकता था, पर अपनी पत्नी की भक्ति पर अखंड राज्य करना चाहता था। इसमें अणुमात्र की कमी भी उसके लिए असह्य थी। इस अलौकिक भक्ति के सामने उसके जीवन का क्या मूल्य था। ब्राह्मणी तो जमीन पर ही सो गई थी, पर गोरा बैठी पति की बाट जो रही थी। अभी तक वह उससे कोई बात नहीं कर सकी थी। सात वर्षों की विपत्ति कथा कहने और सुनने के लिए बहुत समय की जरूरत थी और रात के सिवा वह समय फिर कब मिल सकता था। उसे ब्राह्मणी पर कुछ क्रोध सा आ रहा था कि यह क्यों मेरे गले का हार हुई, इसी के कारण तो वह घर में नहीं आ रहे हैं। यकायक वह किसी का रोना सुनकर चौंक पड़ी। भगवान, इतनी रात गई कौन दुख का मारा रो रहा है? अवश्य कोई कहीं मर गया है। वह उठकर द्वार पर आई और यह अनुमान करके कि मंगरू यहाँ बैठा हुआ है, बोली, वह कौन रो रहा है, जरा देखो तो। लेकिन जब कोई जवाब न मिला तो वह स्वयं कान लगाकर सुनने लगी। सहसा उसका कलेजा धक से हो गया। तो यह उन्हीं की आवाज़ है। अब आवाज़ साफ सुनाई दे रही थी। मंगरू की आवाज़ थी। वह द्वार के बाहर निकल आई। उसके सामने एजेंट का बंगला था। उसी तरफ से आवाज़ आ रही थी। हाय, कोई उन्हें मार रहा है। आदमी मार पड़ने पर ही इस तरह रोता है। मालूम होता है वही साहब उन्हें मार रहा है। वह वहां खड़ी न रह सकी। पूरी शक्ति से उस बंगले की ओर दौड़ी। रास्ता साफ था। एक क्षण में वह फाटक पर पहुंच गई। फाटक बंद था। उसने जोर से फाटक पर धक्का दिया, लेकिन वह फाटक ना खुला और कई बार जोर जोर से पुकारने पर भी कोई बाहर ना निकला। तो वह फाटक के जंगलों पर पैर रखकर भीतर कूद पड़ी और उस पार जाते ही उसने एक रोमांचककारी दृश्य देखा। मंगरू नंगे बदन बरामदे में खड़ा था और एक अंग्रेज उसे हंटरों से मार रहा था। गोरा की आंखों के सामने अंधेरा छा गया। वे एक छलांग में साहब के सामने जाकर खड़ी हो गई और मंगरू को अपने अक्षय प्रेम सबल हाथों से ढाक कर बोली, सरकार दया करो, इनके बदले मुझे जितना मारना है मार लो, पर इन्हें छोड़ दो। एजेंट ने हाथ रोक लिया और उन्मत्त की भांति गोरा की ओर कई कदम आकर बोला, हम इसको छोड़ दें तो तुम मेरे पास रहेगा? मंगरू के नथने फड़कने लगे। यह पामर नीच अंग्रेज मेरी पत्नी से इस तरह की बातें कर रहा है। अब तक वह जिस अमूल्य रत्न की रक्षा के लिए इतनी यातनाएं सह रहा था, वही वस्तु साहब के हाथ में चली जा रही थी। वह असह था। उसने चाहा कि लपक कर साहब की गर्दन पकड़ लूं। जो कुछ होना है हो जाए। यह अपमान सहने के बाद जीकर ही क्या करूंगा।
लेकिन नबी ने उसे तुरंत पकड़ लिया और कई आदमियों को बुलाकर उसके हाथ पांव बांध दिए। मंगरू भूमि पर छटपटाने लगा। गोरा रोती हुई साहब के पैरों पर गिर पड़ी और बोली, हुजूर इन्हें छोड़ दें, मुझ पर दया करें। एजेंट, तुम हमारे पास रहेगा? गोरा ने खून का घूंट पीकर कहा, हाँ साहब, रहूंगी। बाहर मंगरू बरामदे में पड़ा कराह रहा था। उसकी देह में सूजन थी और घावों में जलन। सारे अंग जकड़ गए थे। हिलने की भी शक्ति ना थी। हवा घावों में सर के समान चुभती थी, लेकिन यह व्यथा वह सह न सकता था। आशय यह था कि साहब गोरा के साथ इसी घर में विहार कर रहा है और मैं कुछ नहीं कर सकता। उसे अपनी पीड़ा भूल सी गई थी। कान लगाए सुन रहा था कि उनकी बातों की भनक कान में पड़ जाए तो देखो क्या बातें हो रही हैं। गोरा अवश्य चिल्लाकर भागेगी और साहब उसके पीछे दौड़ेगा। अगर मुझसे उठा जाता तो मैं उसे बचा लाता और साहब को वहीं गाड़ देता, लेकिन बड़ी देर हो गई। ना तो गोरा चिल्लाई, ना बंगले से निकलकर भागी। वह उसे सजे सजाए कमरे में साहब के साथ बैठी सोच रही थी, क्या इसमें तनिक भी दया नहीं है? मंगरू का पीड़ा क्रुदन सुन सुनकर उसके हृदय के टुकड़े हुए जाते थे। क्या इसके अपने भाई बंद माँ बहन नहीं है? माता यहाँ होती तो इसे इतना अत्याचार ना करने देती। मेरी अम्मा लड़कों पर कितना बिगड़ती थी जब वह किसी को पेड़ पर ढेले चलाते देखती थी। पेड़ में भी तो प्राण होते हैं। क्या इसकी माता इसे एक आदमी के प्राण लेते देखकर भी इसे मना ना करती? साहब शराब पी रहा था और गोरा गोश्त काटने का छुरा हाथ में लिए खेल रही थी। सहसा गोरा की निगाह एक चित्र की ओर गई। उसमें एक माता बैठी हुई थी। गोरा ने पूछा, साहब ये किसकी तस्वीर है? साहब ने शराब का गिलास मेज पर रखकर कहा, ओ, ये हमारे खुदा की माँ मरियम है। गोरा, बड़ी अच्छी तस्वीर है। क्यों साहब, तुम्हारी माँ जीती है ना? साहब, वह मर गया। जब हम यहाँ आया तो वह बीमार हो गया, हम उसको देख भी नहीं सका। साहब के मुखमंडल पर करुणा की झलक दिखाई दी। गोरा बोली, तब तो उन्हें बड़ा दुख हुआ होगा। तुम्हें अपनी माता से प्यार नहीं था? वह रो रो कर मर गई और तुम देखने भी नहीं गए, तभी तुम्हारा दिल इतना कड़ा है। साहब, नहीं नहीं, हम अपनी माता को बहुत चाहता था। वैसी औरत दुनिया में ना होगी। हमारा बाप हमको बहुत छोटा सा छोड़कर मर गया था। माता ने कोयले की खान में मजूरी करके हमको पाला। गोरा, तब तो वह देवी थी। इतनी गरीबी का दुख सहकर भी तुम्हें दूसरे पर तरस नहीं आता। क्या वह दया की देवी तुम्हारी बेदर्दी देखकर दुखी ना होती होगी? उनकी कोई तस्वीर तुम्हारे पास है? साहब, ओ, हमारे पास उनका कई फोटो है। देखो, वह उन्हीं की तस्वीर है, वह दीवार पर। गोरा ने समीप जाकर तस्वीर देखी और करुण स्वर में बोली, सचमुच देवी थी।
जान पड़ता है दया की देवी है। वे तुम्हें कभी मारती थी कि नहीं? मैं तो जानती हूँ वे कभी किसी पर ना बिगड़ती होंगी, बिल्कुल दया की मूर्ति हैं। साहब, ओ मामा हमको कभी नहीं मारता था। वह बहुत गरीब था, पर अपनी कमाई में कुछ न कुछ खैरात करता था। किसी बिना बाप के बच्चे को देखकर उसकी आंखों में आंसू भर आता था। वह बहुत ही दयावान था। गोरा ने तिरस्कार के स्वर में कहा, और उसी देवी के पुत्र होकर तुम इतने निर्दयी हो? क्या वह होती तो तुम्हें किसी को इस तरह हत्यारों की भांति मारने देती? वे स्वर्ग में रो रही होंगी। स्वर्ग नरक तो तुम्हारे यहाँ भी होगा। ऐसी देवी के पुत्र कैसे हो गए? गोरा को ये बातें कहते हुए जरा भी भय ना होता था। उसने अपने मन में एक दृढ़ संकल्प कर लिया था और जब उसे किसी प्रकार का भय ना था, जान से हाथ धो लेने का निश्चय कर लेने के बाद भय की छाया भी नहीं रह जाती। किंतु वह हृदय शून्य अंग्रेज इन तिरस्कारों पर आग हो जाने के बदले और भी नर्म होता जाता था। गोरा मानवीय भावों से कितनी ही अनभिज्ञ हो, पर इतना जानती थी कि अपनी जननी के लिए प्रत्येक हृदय में, चाहे वे साधु का हो या कसाई का, आदर और प्रेम का एक कोना सुरक्षित रहता है। ऐसा भी कोई अभागा प्राणी है जिसे मातृ स्नेह की स्मृति थोड़ी देर के लिए रुलाना देती हो, उसके हृदय के कोमल भाव को जगाना देती हो। साहब की आंखें डबडबा गई थी, सिर झुकाए बैठा रहा। गोरा ने फिर उसी ध्वनि में कहा, तुमने उनकी सारी तपस्या धूल में मिला दी। जिस देवी ने मर मर कर तुम्हारा पालन किया, उसी को मरने के पीछे इतना कष्ट दे रहे हो। क्या इसलिए माता अपने पुत्र को अपना रक्त पिला पिला कर पालती है? अगर वह बोल सकती तो क्या चुप बैठी रहती? तुम्हारे हाथ पकड़ सकती तो ना पकड़ती? मैं तो समझती हूँ वह जीती होती तो इस वक्त विष खाकर मर जाती। साहब अब जब्त ना कर सके। नशे में क्रोध की भांति गलानी का वेग सहज में ही उठाता है। दोनों हाथों से मुंह छिपाकर साहब ने रोना शुरू किया और इतना रोया कि हिचकी बंद गई। माता के चित्र के सम्मुख जाकर वे कुछ देर तक खड़ा रहा, मानो माता से क्षमा मांग रहा हो। तब आकर आर्द्र कंठ से बोला, हमारे माता को अब कैसे शांति मिलेगा? हाय हाय, हमारे सबब से उसको स्वर्ग में भी सुख नहीं मिला। हम कितना अभागा है। गोरा, अभी जरा देर में तुम्हारा मन बदल जाएगा और तुम फिर दूसरों पर अत्याचार करने लगोगे। साहब, नहीं नहीं, अब हम मामा को कभी दुख नहीं देगा। अब हम अभी मंगरू को अस्पताल भेजता है। रात ही को मंगरू अस्पताल पहुंचा दिया गया। एजेंट खुद उसको पहुंचाने आया। गोरा भी उसके साथ थी। मंगरू को ज्वर हो आया था, बेहोश पड़ा था।
मंगरू ने तीन दिन आंखें ना खोली और गोरा तीनों दिन उसके पास बैठी रही। एक क्षण के लिए भी वहां से ना हटी। एजेंट भी कई बार हालचाल पूछने आ जाता और हर मर्तबा गोरा से क्षमा मांगता। चौथे दिन मंगरू ने आंखें खोली तो देखा गोरा सामने बैठी हुई है। गोरा उसे आंखें खोलते देखकर पास आ खड़ी हुई और बोली, अब कैसा जी है? मंगरू ने कहा, तुम यहाँ कब आई? गोरा, मैं तो तुम्हारे साथ ही यहाँ आई थी, तब से यहीं हूँ। मंगरू, साहब के बंगले में क्या जगह नहीं है? गोरा, अगर बंगले की चाह होती तो सात समुंदर पार तुम्हारे पास क्यों आती? मंगरू, आकर कौन सा सुख दे दिया है? तुम्हें यही करना था तो मुझे मर क्यों ना जाने दिया? गोरा ने झुंझलाकर कहा, तुम इस तरह की बातें मुझसे ना करो, ऐसी बातों से मेरे देह में आग लग जाती है। मंगरू ने मुंह फेर लिया, मानो उसे गोरा की बात पर विश्वास नहीं आया। दिन भर गोरा मंगरू के पास बेदाना पानी खड़ी रही। गोरा ने कई बार उसे बुलाया, लेकिन वह चुप्पी साधे रह गया। यह संदेह युक्त निरादर कोमल हृदय गोरा के लिए असह्य था। जिस पुरुष को वह देवतुल्य समझती थी, उसके प्रेम से वंचित होकर वह कैसे जीवित रह सकती? यही प्रेम उसके जीवन का आधार था। उसे खोकर वह अपना सर्वस्व खो चुकी थी। आधी रात से अधिक बीत चुकी थी। मंगरू बेखबर सोया हुआ था। शायद वह कोई स्वप्न देख रहा था। गोरा ने उसके चरणों पर सिर रखा और अस्पताल से निकली। मंगरू ने उसका परित्याग कर दिया था। वह भी उसका परित्याग करने जा रही थी। अस्पताल के पूर्व दिशा में एक फलाग पर एक छोटी सी नदी बहती थी। गोरा उसके कागार पर खड़ी हो गई। अभी कई दिन पहले वह अपने गांव में आराम से रह रही थी। उसे क्या मालूम था कि जो वस्तु इतनी मुश्किल से मिल सकती है वह इतनी आसानी से खोई भी जा सकती है। उसे अपनी माँ की, अपने घर की, अपनी सहेलियों की, अपनी बकरी के बच्चों की याद आई। वह सब कुछ छोड़कर इसलिए यहाँ आई थी। क्या साहब के बंगले में जगह नहीं है? उसके मर्म स्थान में बाणों के समान चुभे हुए थे। ये सब मेरे ही तो कारण हुआ। मैं न रहूंगी तो वह फिर आराम से रहेंगे। सहसा उसे ब्राह्मणी की याद आ गई। उस दुखिया के दिन यहाँ कैसे कटेंगे? चलकर साहब से कह दूं कि उसे या तो उसके घर भेज दे या किसी पाठशाला में काम दिला दे। वह लौटना ही चाहती थी कि किसी ने पुकारा, गौरा, गौरा। वह मंगरू का करुण कंपित स्वर था। वह चुपचाप खड़ी हो गई। मंगरू ने फिर पुकारा, गौरा, गौरा, तुम कहाँ हो गौरा? मैं ईश्वर से कहता हूँ कि।
गोरा ने और कुछ न सुना। वे धम से नदी में कूद पड़ी। बिना अपने जीवन का अंत किए वे स्वामी की विपत्ति का अंत न कर सकती थी। धमाके की आवाज़ सुनते ही मंगरू भी नदी में कूद पड़ा। वह अच्छा तैराक था, मगर कई बार गोते मारने पर भी गोरा का कहीं पता न चला। प्रातःकाल दोनों लाशें साथ साथ नदी में तैर रही थी। जीवन यात्रा में उन्हें वह चिरसंग कभी ना मिला था। स्वर्ग यात्रा में दोनों साथ साथ जा रहे थे। धन्यवाद। आशा करती हूँ आपको ये कहानी पसंद आई होगी। फिर मिलती हूँ एक नई कहानी के साथ बहुत जल्द।